Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। एंड बताना चाहूँगा गाइस आज को बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है क्योंकि आज हम देखने जा रहे हैं how to connect domain with hosting and how to host your website on live server. ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। एंड आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मेरे सामने एक website है, बेसिकली एक पोर्टफोलियो website है, ठीक है, जो मैंने क्रिएट की यूजिंग कोडिंग। मैंने कोड लिख के उसको यूज़ किया H T M L, C S S वो सब की मदद से, ठीक है। एंड मेरे सिस्टम पे बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। कल के दिन मुझे इंटरव्यू के लिए एक ऑफर आया, उन्होंने मुझसे पूछा कि आप क्या अपना पोर्टफोलियो मुझे शेयर कर सकते हो, अपना website शेयर कर सकते हो। तब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं होगा बिकॉज ये जो website है सिर्फ मेरे लोकल सिस्टम पे दिखाई दे रहा है, कोई भी बाकी लोग इसको ऑनलाइन एक्सेस नहीं कर सकते। तो जो website आपके लोकल सिस्टम पे है, अगर दुनिया के लोग उसको एक्सेस कर सके, उसके लिए हमें हमारे इस वेब पेज को होस्ट करना पड़ता है on a live server. And जब भी आप होस्ट करने की बात करते हो तो उसके लिए we need two minimum requirements and that is your domain and then hosting. Domain and आपको लगेगा एक Web Hosting या एक server लगेगा, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी बताना चाहूँगा कि डोमेन एंड server क्या होता है, उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है। उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया कि इंडिया का one of the best web hosting that is your Hostinger, उसके थ्रू आप डोमेन एंड Hosting को कैसे बाय कर सकते हो। एंड ये भी बताना चाहूंगा, अगर आप एक server बाय करने का सोच रहे थे then guys this is the best time, क्योंकि इतना चीप आपको कहीं नहीं मिलने वाला with free domain, free S S L and, and बहुत ऑसम इसकी सर्विसेज भी है। तो सिंपली आपको एड टू कार्ट कर देना है। एंड आप देख सकते हो जो थोड़ी देर पहले 139 था वो आपका हो गया है 129, बिकॉज इसमें मेरे पास आप लोगों के लिए एक Special Coupon Code है दैट इज थापा सेवन। आप भी जरूर इसको अप्लाई कीजिएगा। एंड आप देखोगे कि गाइस आपका ऑन द स्पॉट 1000 रुपीज के आसपास वो कम हो जाता है। एंड देन सिंपली आपको सबमिट सिक्योर पेमेंट कर देना है एंड देन आपको डोमेन नेम, एसएसएल वो सब कुछ आप गेट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। ये सब कुछ गाइस मैंने आपको मेरा ये जो सेकंड वीडियो है आप देख सकते हो 18 मिनट का, बहुत डीप में, बहुत डिटेल स्टेप बाय स्टेप आपको समझाए। इस वीडियो का पहले जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड देन आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो website जो मेरे लोकल सिस्टम पे इसको मैं लाइव होस्टिंजर में कैसे होस्ट कर सकता हूं ताकि आप घर बैठे-बैठे मेरे इस website को देख सको, वो आज मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस जब भी आप website को होस्ट करने जाते हो उसमें आपको एक चीज बहुत सुनने मिलेगा and that is your name server. And what is the name server मैं आपको बताता हूँ। देखिए तो ये जो website है इसको एक्सेस करने के बेसिकली दो तरीके हैं, हालांकि तरीके बहुत हैं लेकिन दो तरीके शायद आप में से बहुतों को मालूम होगा, ठीक है। देखो मैं सीएमडी पे चलता हूँ, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, ध्यान से देखिए मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो सपोज अगर आपको गूगल डॉट कॉम को एक्सेस करना है, ठीक है, गूगल डॉट कॉम इस तरीके से, तो आप देख सकते हो कि गूगल का जो होम पेज है वो मुझे मिल रहा है सिंपल। एंड वहीं गाइस अगर मैं यहाँ पे सीएमडी में इस तरीके से लिख दूँ ping Google dot com and enter hit करता हूँ, तो अब मेरा जो सिस्टम है गूगल डॉट कॉम का जो वेब पेज है उसको शो करने के लिए कितने रूट को एक्सेस कर रहा है वो हमें पता चलता है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप एक चीज़ बहुत कॉमन देख सकते हो कि एक आईपी एड्रेस मुझे मिल रहा है, यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, पिंग स्टेटिस्टिक, यहाँ पे एक आईपी एड्रेस मुझे मिल रहा है। इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ एंड मैं अब यहाँ पे चलूंगा, ठीक है, एंड देखो मैंने क्या लिखा, one forty two dot two fifty dot seventy seven dot forty six, enter hit करता हूँ। So three two one and boom guys, see आपको अगेन गूगल का होम पेज दिखाई दे रहा है। तो मैं चाहूँ तो गूगल डॉट कॉम ये बेसिकली आपका डोमेन है, एंड वहीं मैं चाहूँ तो सिंपली उसका आईपी एड्रेस भी लिख सकता हूँ, फिर भी मुझे वो दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपका डीएनएस काम कर रहा है, ठीक है। एंड गाइस ये जो फंडा है आप इसको nameserver भी कह सकते हो, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ, देखो क्या है, फिर मैं आपको लाइव होस्ट करके दिखाऊंगा। ये थोड़ा सा कुछ टॉपिक्स है जो आपको समझना जरूरी है। एंड गाइस अगर आप डायरेक्टली कैसे होस्ट करना है उसको देखना चाहते हो तो आपको यहाँ पे टाइम दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पे आप मूव कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको जल्दी से एक बार बता देता हूँ कि जो दो सिनेरियो है कि आप कैसे होस्ट करोगे। तो देखिए वी हैव अ डोमेन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वी हैव अ डोमेन, ठीक है, एंड दूसरा वी हैव अ hosting, ठीक है। तो दो क्राइटेरिया यहाँ पे, दो क्राइटेरिया। तो सबसे पहले क्राइटेरिया ये कि अगर सपोज आपने डोमेन एंड देन hosting जो है बाय करी from the same company, from the same company, then guys this is the best, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई झंझट ही नहीं है। जैसे हमने होस्टिंजर से वही किया ना, हमने सिर्फ hosting को बाय किया, मुझे तो डोमेन फ्री मिल गया, मतलब मेरे लिए तो सोने पे सुहागा टाइप हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो दूसरा जो सिनेरियो होता है उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि सपोज आपने ये जो डोमेन है उसको बाय किया एक अलग ही कंपनी से, एंड आपका ये जो hosting है उसको आपने बाय की सेकंड किसी अलग कंपनी से। अब प्रॉब्लम ये है कि सपोज आपने बाय किया डोमेन जिसका नाम है इस तरीके से थापा डॉट कॉम, ठीक है। जब आपने थापा डॉट कॉम बाई कर लिया, आपको मालूम है कि hosting जब हम बाय करते, server जब हम बाय करते, तो ये जो मेरा पेज आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो मेरा website का पेज आपको दिखाई दे रहा है, इसका कोड किधर है, इसका कोड कुछ ऐसा दिखता है जो कि एक फाइल है। एंड ये जो फाइल्स होता है उसको हमें server पे होस्ट करना पड़ता है, अपलोड करना पड़ता है। उसको हम डोमेन जहाँ से हम बाय करते हैं वहाँ पे अपलोड नहीं करते। मतलब थापा डॉट कॉम भले ही हमारे पास एज अ डोमेन है, लेकिन मेरा जो भी फाइल्स जो मुझे एक्सेस करवाना है वो मैं hosting जहाँ से मैंने बाय की, ठीक है। एंड hosting जहाँ से मैंने बाय की का मतलब ये होता है कि यहाँ पे हम बेसिकली क्या करते हैं, ये जो होस्टिंजर से मैंने जो server बाय किया तो उनके पास भी एक सीपीयू है, मतलब ऑनलाइन जहाँ पे भी वो होगा वहाँ पे उनके server में ना बेसिकली एक हार्ड डिस्क, वहाँ का एक छोटा सा स्पेस मुझे एलोकेट होता है। जब मैं उनका ये server बाय करता हूँ ना तो उनका server का एक छोटा सा स्पेस, चाहे वो वन हंड्रेड जी बी हो या टेन जी बी, वो मुझे एलोकेट होती है। एंड मेरा ये जो website है, ठीक है, ये जो website आपको दिखाई दे रहा है, मुझे उसको क्या करना है, यहाँ पे मुझे उसको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब मेरे पास मेरा server है, मैंने सपोज फाइल को अपलोड भी कर दी जो आपको अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा, लेकिन फिर भी कल के दिन अगर आप थापा डॉट कॉम लिखोगे कहाँ पे, यहाँ पे जैसे मैंने गूगल डॉट कॉम लिखा था, आपको याद है, यहाँ पे यूआरएल पे, तो कैसे पता चलेगा कि थापा डॉट कॉम अगर आपने लिखा तो आपको ये वाला जो server है उसके अंदर जो फाइल है उसको दिखाना है। आई I mean mean, आपके ब्राउजर को कैसे पता चलेगा? सो गाइस इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए we need a name server.
We need a name server, ठीक है। जहाँ पे नेम server क्या करता है कि जब आपने थापा डॉट कॉम लिखा तो यहाँ पे आपका नेम server क्या करेगा कि वो जो server है उसका एग्जैक्ट लोकेशन किधर है एंड हम किस फाइल को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं उसको प्राप्त करने में नेम server आपकी हेल्प करता है। That's why name server बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिंपल, ठीक है। अभी नेम server आपको भले ही सुनने में बहुत अजीब सा लगे लेकिन it's super duper easy. Basically जब आप डोमेन बाय करते हो तो इसका अपना खुद का एक डीएनएस आपको मिलता है, इसका खुद का अपना एक नेम server ऑलरेडी रहता है। एंड जब आप Hosting बाय करते हो तो इनका भी अपना एक पब्लिक नेम server रहता है। इनका क्या रहता है, इनका भी अपना एक पब्लिक नेम server रहता है, ठीक है। अब हमारा जो पहला वाला केस था कि अगर आप डोमेन एंड Hosting दोनों को सेम कंपनी से बाय करते हो तो क्या होता है कि हमारा Hosting का जो पब्लिक नेम server है वो ऑलरेडी, तो ये जो पाथ है इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, तो वो ऑलरेडी यहाँ पे इंक्लूडेड रहता है, एडेड रहता है, तो हमें कनेक्ट करने की जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिक कनेक्टेड रहता है। प्रॉब्लम बस तभी है जब आपका डोमेन एक अलग कंपनी से आपने ली एंड Hosting आप एक अलग कंपनी से ले ली। सपोज आपने डोमेन ले ली गोडैडी या ब्लू होस्ट या होस्ट गेटर कहीं से भी Hosting आपने ले ली ये होस्टिंजर से, तब उस समय क्या करना रहता है कि आपको Hosting का ये जो पब्लिक नेम server है उसको आपको यहाँ पे जहाँ से भी आपने डोमेन लिया उसका जो डीएनएस है उससे आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। मतलब आपको पब्लिक नेम server इनके डीएनएस के बदले ये वाला जो पब्लिक नेम server है वो यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि हमारा जो सिनेरियो है उसमें तो हमने जो डोमेन है एंड जो Hosting है सेम कंपनी से बाय की, तो मुझे नेम server का तो कोई टेंशन है ही नहीं। लेकिन फिर भी मैंने आपको इस वीडियो में बताया ताकि आपको पता चले कि नेम server का काम है जब भी आप थापा डॉट कॉम लिखोगे तो नेम server ये पता लगाएगा कि उसका server जहाँ पे फाइल्स हो लोकेटेड उसका लोकेशन किधर है, प्रॉपर रेस्पॉन्स आपको मिले। तो वहां पे जब आपने इस तरीके से थापा डॉट कॉम लिखा होगा तो नेम server ने लोकेशन बता दी, उसने रिक्वेस्ट किया भाई ये ये फाइल की रिक्वेस्ट किया जा रहा है, तो वो आपको इस तरीके से रेस्पॉन्स देगा एंड आपको वो जो फाइल है वो मिलेगा, वो जो पेज है वो आपको दिखाई देगा ऑनलाइन। That's it. तो आज इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि आपका डोमेन एंड Hosting अगर सेम कंपनी से आपने प्रोवाइड किया है तो वहां पे आप अपने website को कैसे होस्ट कर सकते हो। एंड नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि जब आपका डोमेन अलग है एंड Hosting अलग अलग कंपनी का है तब आप इन दोनों को कनेक्ट करके website को कैसे होस्ट कर सकते हो, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जबकि दोनों आर ऑलमोस्ट सेम, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको पता चल गया होगा कि नेम server क्या है, डोमेन क्या है, Hosting क्या है। तो बेसिकली इसके ये दो सिनेरियोस होते हैं। ऑल राइट गाइस, तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपली अपने ब्राउजर पे चलता हूँ। देखो हमारा जो डोमेन है, ये देखो डोमेन सा, आपको सिंपली होस्टिंजर पे चल के लॉगिन करना है। एंड मैंने इस वीडियो में ना, सेकंड वीडियो में आपको हाईली रिकमेंड कर रहा हूँ, प्लीज़ देख लीजिएगा कैसे डोमेन बाय करना है। आई मीन डोमेन तो बाय भी नहीं करना है, सिर्फ Hosting बाय करो, डोमेन आपको फ्री मिल जाएगा, एसएसएल भी फ्री मिल जाएगा। तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। कूपन कोड भी मैंने आपको प्रोवाइड किया, लिंक आपको सब नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहीं से बाय करना आप। तो आपके पास डोमेन है Thapa online class dot com, ठीक है, ये अपडेट हो जाएगा, मैंने ऑलरेडी वेरिफिकेशन कर दिया है। एंड Hosting पे जब आप क्लिक करोगे तो ये भी मेरा Hosting है। तो बेसिकली मेरा जो Thapa online class dot com है डोमेन एंड Hosting मेरा सेम कंपनी है, that is Hostinger. अब ध्यान से देखो, डोमेन पे जब मैं क्लिक करता हूँ एंड जो मैंने नेम server की बात की थी, मैं वापस डोमेन पे आ गया हूँ, मैं थापा ऑनलाइन क्लास पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि गाइस इसका अपना खुद का एक नेम server है। यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिएगा, N S one dot D N S hyphen parking dot com and N S two. Basically N S मतलब name server one, name server two, इस तरीके से रहता है, ठीक है। ये मेरा डोमेन है। मैं अब Hosting पे चलूंगा एंड यहाँ पे मैं मैनेज पे क्लिक करूंगा। तो अब मैं यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करूंगा, ठीक है। थोड़ा नीचे आऊंगा, आप देख सकते हो अकाउंट्स। तो इस ये जो डिटेल्स है मैं यहाँ पे चलूंगा एंड यहाँ पे देखिए ये मेरा Hosting का जो पब्लिक नेम server है वो है and N S one dot D N S hyphen parking dot com N S two. आप देख सकते हो बहुत क्लियरली, ठीक है। तो मेरे केस में क्या है ना कि Hosting का जो ये पब्लिक नेम server है डोमेन में वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है। तो इसका मतलब ये कि मुझे डोमेन एंड Hosting को कनेक्ट करने की खुद से जरूरत नहीं, वो, वो ऑलरेडी पहले से ही कनेक्टेड है। तो अब मुझे सिर्फ फाइल्स को अपलोड करना है, ठीक है। तो वो अपलोड्स कैसे करना है वो देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको Hosting पे आनी है, मैनेज पे क्लिक करना है, ठीक है। थोड़ा सा आपको नीचे आना है, नीचे आना है, आपको दिखाई देगा फाइल मैनेजर। फाइल को आपको मैनेज करना है तो आपको फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है। एंड जब तक ये ओपन हो रहा है इसमें आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, प्लीज़ आप इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, तब आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो guys public underscore H T M L. And हाँ, एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि थापा ऑनलाइन जो है, आप देखोगे Thapa online class dot com. तो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मैंने ऑलरेडी आपको दिखाया था प्रीवियस वीडियो में, बेसिकली इस वाले वीडियो में, कि आप होस्ट कैसे कर सकते हो। मैंने सिंपली इसको होस्ट करके दिखाया था। एंड देखो उस समय मैंने बताया था कि एस एस एल सर्टिफिकेट कुछ समय बाद अप्लाई हो जाता, तो आप देख सकते हो एकदम सिक्योर कनेक्शन है ये, ठीक है। तो एस एस एल भी फ्री मिला, डोमेन भी मुझे फ्री मिला था, ठीक है। एंड वो कैसे मिला आपको मालूम है। तो अब जो कुछ इस तरीके का इफेक्ट मुझे दिखाई दे रहा है, मुझे ये नहीं चाहिए। जब भी कोई Thapa online class dot com पे क्लिक करे तो वहां पे मुझे ये चाहिए, बेसिकली ये वाला पेज दिखाना है ताकि मैं इसको दुनिया के साथ शेयर कर सकूं। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है कि आपका ये जो website है इसके लिए आपने कोड लिखा होगा, देखो कुछ इस तरीके से, एंड इसके कुछ फाइल्स होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये देखो कि वो जो फाइल्स है किधर है, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे फाइल्स है, ठीक है। तो बेसिकली ये फोल्डर को आप राइट क्लिक, यहाँ पे सेंड टू आप कॉम्प्रेस जिप फोल्डर कर दीजिए। बेसिकली हमें इसका जिप वर्जन चाहिए रहता है, ठीक है। तो मैंने इसका एक जिप फोल्डर क्रिएट कर लिया है। अब इस फाइल्स को मुझे अपने server पे अपलोड करना है, ठीक है। कैसे, देखो मैंने ऑलरेडी दिखाया आपको कहाँ पे क्लिक करना था, file manager public underscore H T M L में आपको चलना है, यहीं पे रहेगा। एंड इतना याद रखो ये आपका hPanel है, cpanel नहीं है, ठीक है। बोथ आर ऑलमोस्ट सेम, इसमें आपको आइकन्स थोड़े इंटरेक्टिव दिखाई देंगे एंड ये एक बिगिनर फ्रेंडली भी आप इसको कह सकते हो। तो public underscore H T M L के अंदर बाय डिफॉल्ट एक दिखाई दे रहा है मैं उसको कर दूंगा डिलीट। नाउ मेरे इस फोल्डर के अंदर कुछ भी नहीं है, पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल के अंदर कुछ नहीं है। तो अब अगर इसको मैं रिफ्रेश करता तो आप देखोगे गाइस इंडेक्स ऑफ, क्योंकि मैंने उसको डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे मुझे अपना खुद का फाइल्स को अपलोड करना है, तो आप टॉप पे देख सकते हो, यहाँ पे देखो अपलोड फाइल्स, इस पे आपको क्लिक करना है। तो सिंपली आपको सिलेक्ट फाइल्स पे क्लिक करना था एंड आप देख सकते हो थापा होस्ट डॉट जिप, आपने जहाँ पे भी जिप फोल्डर रखा वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। एंड अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है थ्री पॉइंट फोर एम बी का है एंड then upload पे क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड आप देख सकते हो गाइस कितनी फास्ट ये अपलोड हो चुका है एंड इस तरीके से मुझे दिख गया। तो राइट क्लिक मैं इसको करूंगा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट, क्योंकि जिप फोल्डर उनको नहीं समझता है। मैंने इसको कर दी एक्सट्रैक्ट, मतलब मेरा ओरिजिनल जो फाइल है वो यहाँ पे अब आ चुका है। तो इसको अब मैं क्या करूँगा गाइस, सिंपली इस तरीके से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। अब मेरे पास ये फोल्डर है, अब इस फोल्डर के अंदर मुझे जाना है, देखो तो ये सारे जो मेरे फाइल्स है वो मुझे चाहिए, तो इन सबको मैं सिलेक्ट करता हूँ। इतना याद रखो गाइस, मुझे इसको मूव करके मेरा जो पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल है उसके अंदर रखना है, ना कि उसके अंदर थापा फिर थापा इस तरीके से नहीं, ठीक है। तो मुझे डेस्टिनेशन को चेंज करना पड़ेगा। पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल को मैंने क्लिक किया टॉप पे, सिलेक्ट दिस मुझे यहाँ पे चाहिए एंड देन मूव। इस तरीके से अब आप ध्यान से देखोगे तो अगर मैं पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल लिखता हूँ तो मेरे सारे फाइल्स वहाँ पे आ गए। आप चाहो तो गाइस इंडिविजुअली एक एक फाइल को डायरेक्टली यहाँ पे अपलोड कर सकते थे, मैंने लेकिन जिप के थ्रू की, वो बहुत ईजी हो जाता। कल के दिन अगर आपके पचास सौ पेज हो तो इंडिविजुअली एक एक फाइल को हम अपलोड नहीं कर सकते, इसलिए जिप फोल्डर ऑप्शन बेस्ट है। ये जो थापा होस्ट है अब मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ। दिस इज इट गाइस, आपने अपने server पे hosting पे फाइल्स को अपलोड कर लिया है, डोमेन ऑलरेडी रजिस्टर्ड है क्योंकि मैं उसी डोमेन के पास आया हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ three two one and boom guys, ये देखिए आ गया। अब आप देखो Thapa online class dot com and यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ये मेरे सी यू इस तरीके से दिखाई दे रहा है, लेकिन अब यहाँ पे Thapa online class dot com पे मुझे मेरा ये server दिखाई दे रहा है। इसको मैं कॉपी करूंगा, ठीक है, मैं यहाँ पे चलूंगा इनकॉग्निटो मोड पे भी मैं अगर एंड एक सेकंड में प्लस एंटर कर दिया, यहाँ पे भी अगर मैं एंटर करता तो आप देखोगे कि guys Thapa online class dot com पे मेरा ये जो फाइल है मुझे दिखाई दे रहा है। तो कितना ईजी है अगर आप domain and hosting same company से बाय करते हो तो सिंपली आपको फाइल्स को करना पड़ता है अपलोड और कुछ नहीं करना पड़ता है। एंड कल के दिन गाइस अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कुछ स्पेलिंग रॉन्ग हो गई है तो आप सिंपली इस पर डबल क्लिक करके ये देखो आपका ये जो इंडेक्स फाइल है आपको सब कुछ यहाँ दिखाई देगा। फोटोग्राफर के बदले अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ एजुकेटर, ऑनलाइन एजुकेटर, एजुकेटर लिख देता हूँ, ठीक है। सेव एंड क्लोज पे मैंने क्लिक किया, मैं यहाँ पे चलूँगा, इसको एक बार मैं फिर से रिफ्रेश कर दूंगा तो आप देख सकते हो गाइस आपको डिजाइनर दिखाई देगा। एल्स गाइस आप डायरेक्टली यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे भी गाइस आप चेंज करके वापस इस फाइल को भी कॉपी एंड देन पेस्ट आप वहाँ पे कर सकते थे। ये देखो ऑनलाइन एजुकेटर, जस्ट अभी आपके सामने मैंने इसको चेंज किया था तो कितनी जल्दी वो रिफ्लेक्ट भी हो गया। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको पसंद आएगा एंड आप देख सकते हो कि होस्टिंजर में किसी भी website को होस्ट करना कितना ज़्यादा सिंपल है एंड ये आपका hPanel है। So guys I really hope आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो आपको ये लगा होगा डोमेन एंड hosting अगर सेम कंपनी का हो तो सिंपली गाइस आपको मतलब सिर्फ फाइल्स को अपलोड कर देना था, ठीक है। लेकिन अब आपके माइंड में डोमेन एंड होस्टिंग अगर अलग-अलग कंपनी का रहा तो इसका टेंशन अब आपको आ गया होगा। अब बिल्कुल टेंशन मत लो, नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर बहुत जल्द अपलोड करने वाला हूँ। लेकिन आई होप ये आपको बहुत मजा आएगा। तो गाइस बताना चाहूँगा वंस अगेन होस्टिंजर में गाइस दिवाली सेल चल रहा है एंड इतना सस्ता एंड इतना अच्छा जो server है आपको कहीं और नहीं मिलने वाला। तो गाइस आप Coupon Code को भी जरूर अप्लाई कीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड मैं आपको लिख के देता हूँ, आप बिल्कुल निराश नहीं होंगे, आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। फिर भी अगर कुछ भी डाउट हो तो गाइस आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। Once again guys server buy करने का सोच रहे थे तो this is the best chance, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड ये भी बताना चाहूंगा कि गाइस इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिए, आपके बहुत सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं regarding domain hosting and all. And I hope आपको nameserver भी पता चल गया होगा। तो गाइस बताना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूंगा अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है 5 लाख सब्सक्राइबर एंड वो आपके बिना बिल्कुल भी कंप्लीट नहीं हो सकता है। तो अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.